हेलो एवरीवन, आज है थर्ड अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Subex लिमिटेड के बारे में। देखिए, Subex के शेयर्स में आज 20% की तेजी है और उसका सिंपल रीजन है एक बहुत बड़ी खबर, एक बहुत बड़ी पार्टनरशिप इन्होंने करी है, वो भी बहुत बड़े टेलीकॉम ऑपरेटर के साथ, टेलीकॉम प्लेयर के साथ कह लो आप यहाँ पर इंडिया के। और वीडियो में डिस्कस भी करेंगे कि आखिर इसके बाद क्या सिचुएशन बन सकती है Subex में। और वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Subex ने 20% की तेज़ी दिखाई है, लोग खरीदना चाहते हैं लेकिन कोई खरीद नहीं पा रहा है, क्योंकि एक ही झटके में Subex का जो शेयर है वो काफ़ी ऊपर भाग चुका है, आज 20% की तेज़ी दिखा चुका है। उसका श्रेय अगर किसी को जाता है तो वो जाता है रिलायंस जियो को। Subex में ती-, अ, 20% की तेज़ी आई है क्योंकि उन्होंने जियो प्लेटफॉर्म्स के साथ पार्टनरशिप करी है, पार्टनर किया है। अब जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं ये आज मार्केट की सबसे बड़ी खबर भी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Subex 20% अपर सर्किट लगी है on August 3 after company said it struck a deal with Jio platform that will augment the 5G product line of RIL telecom business. देखो, रिलायंस हम सब जानते हैं कि 5G spectrum बिक रहे हैं हाल फिलहाल में, और सबसे ज़्यादा किसी ने खरीदे हैं वो तो रिलायंस ने खरीदे हैं, रिलायंस जियो ने खरीदे हैं। और यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करें तो उन्होंने पार्टनरशिप करी है Subex के साथ, enter into partnership under which Jio would offer its cloud native 5G core to telcos globally along with Subex HyperSense for enabling close loop network automation, product performance and customer experience analytics. जाहिर सी बात है कस्टमर एक्सपीरियंस का जो एनालिटिक्स वगैरह होता है, प्रोडक्ट का जो परफॉर्मेंस वगैरह होता है, वो सारा ट्रैक करने का काम होगा इस Subex कंपनी का होगा यहाँ पर। और डेफिनेटली, अ, ये एक बहुत बड़ी डील है और कह सकते हैं कि अच्छी बात है, खास करके Subex जैसी कंपनी के लिए बहुत अच्छी बात है। Jio and Subex partnership provide new opportunity to enable end to end 5G services for enterprise and consumers. Jio's 5G stack complement the digital demon, sorry, digital mon-, monetization platform of Subex to enable wide range of 5G use cases. ये कहना है सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जो है जियो प्लेटफॉर्म्स के, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया है। और आज यही वजह है कि भाई साहब बहुत बड़ी तेजी Subex ने दिखाई है। लेकिन अगर आप 3 साल की बात करें तो Subex 3 रुपए का था, पेनी स्टॉक था, 72 रुपीज तक गया, उसके बाद लगातार टूटा।
अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो Subex जब आपको 10-12 रुपए के आसपास मिल रहा था तब मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी और मैंने तब ये कहा था कि देखो ऑपरेटर यहाँ पर गेम खेल रहे हैं तो डेफिनेटली शेयर में आपको तेजी देखने को मिलेगी, तो खरीदारी कर सकते हो। लेकिन जब ये 50-60 रुपए से ऊपर निकला था तब मैंने कहा था कि अब यहाँ पर प्रॉफिट लेके निकलने वाला माहौल है, क्योंकि ऑपरेटर ने काफी ज्यादा पंप अप कर दिया है इस कंपनी के शेयर्स को, अब यहाँ से ये टूट सकता है। और डेफिनेटली उसके बाद 72 तक भी गया ये, लेकिन उसके बाद जब टूटना शुरू हुआ तो भयंकर गिरावट आई और टूट रहा था लगातार, ये टूट रहा था 24 मतलब 22 रुपए तक पहुंच गया था पिछले महीने तक। धीरे धीरे मार्केट की तेजी में ये रिकवर भी हुआ और आज एक बहुत बड़ी खबर ने इसके शेयर्स में आग लगा के रखी हुई है। देखो Subex के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो वो उतने अच्छे नहीं दिख रहे हैं। आज की जो तेजी है वो सिर्फ इस खबर के चलते हैं और आने वाले दौर में अगर जियो से अच्छा सपोर्ट मिलता रहा इनको तो शायद कंपनी के अच्छे दिन आ सकते हैं। अगेन जियो पे डिपेंडेंसी काफी ज्यादा है इनके अभी के वक्त में। स्मॉल कैप शेयर है, 1875 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, वॉल्यूम 1 करोड़ तक पहुंच चुका है, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। लेकिन दिक्कत यहां पर क्या है? दिक्कत यह कि कंपनी का रेवेन्यू घट रहा है, कंपनी का प्रॉफिट घट रहा है। Subex का जो प्रॉफिट था वो मार्च 2021 में 15 करोड़ का था, मतलब उसी एक क्वार्टर में, और अभी वो घट के पिछले क्वार्टर का जो मार्च रहा था उसमें ये सिर्फ 60 लाख का ही हुआ था यहाँ पर, और रेवेन्यू भी 100 करोड़ से घट के 75 करोड़ पर आ चुके हैं इनके। ये एक प्रॉब्लम जरूर है Subex में। Subex को आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी नहीं मान सकते पहली चीज। लेकिन हाँ, जियो के साथ ही जो डील हुई है कहीं ना कहीं इसके शेयर्स को और ऊपर भगाने का काम जरूर करेगी। यहां पर अगर आप देखें 24% लोग कह रहे हैं कि बेच के भाग जाओ, according to money control user. 70% लोग कह रहे हैं खरीदो, 6% लोग कह रहे हैं कि होल्ड करो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो कंपनी के जो डेजिग्नेटेड पर्सन है उनकी तरफ से 29 जून को बिकवाली हुई थी। रंजीत जॉर्ज, शायद अब वो अफसोस भी कर रहे होंगे, 45,000 शेयर उन्होंने बेचे थे मार्केट में। काफ़ी हैंड एक्सचेंज भी हुए थे, जैसे कि डायरेक्टर ने यहाँ पर खरीदा था ईसॉप से, जबकि Subex वेलफेयर ईसॉप ने बेनिफिट ने यहाँ पर बेचा था, डिस्पोज किया था। तो हैंड एक्सचेंज मैं कहूँगा, और काफ़ी ज़्यादा ट्रांजेक्शन हमें देखने को मिले भी हैं यहाँ पर, और सिर्फ हैंड एक्सचेंज ही हो रहे हैं यहाँ पर, और कुछ ज़्यादा बड़ा है नहीं। रेवेन्यू देखोगे तो पिछले 5 सालों से उतने ही, इवन 2022 में तो कम हो गए थे इनके रेवेन्यू। तो रेवेन्यू में गिरावट है, 300 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू है। और जहां तक बात करेंगे प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट में और गिरावट है। सिर्फ 20 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था फाइनेंशियल ईयर 2022 में, और इसमें भी जो लास्ट क्वार्टर था उसमें 1 करोड़ का भी प्रॉफिट नहीं था इनका, 1 करोड़ का भी प्रॉफिट नहीं था। तो ये नेगेटिव पॉइंट है जिसको अवॉइड तो पहले चीज़ नहीं कर सकते। खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। और अगेन 33 रुपए का शेयर देखने में सस्ता लगता है, न्यूज काफी अच्छी है, लेकिन पी रेशियो देखिए 72 का है, तो भैया बहुत महंगा है ये। इसी रेंज में 26 का इसका सेक्टर पी है, Subex को लेकर पहली चीज़ तो मैं ये कहूँगा कि फंडामेंटली कंपनी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग तो नहीं है। जो खबर है जियो के साथ पार्टनर की, उसने ही सबसे ज़्यादा पंपिंग की है यहाँ पर। अगर हम यहाँ पर एक और चीज़ देखें, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें, तो प्रमोटर कोई है नहीं, म्यूचुअल फंड कोई है नहीं जिसने खरीदारी करी हो। डोमेस्टिक वालों के पास 0.02% की होल्डिंग है, एफआईएस के पास 0.92% की होल्डिंग है। ज़्यादातर होल्डिंग लेकर बैठे हैं रिटेल इन्वेस्टर। 52.21% की बहुत बड़ी होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है और बाकी की अदर पार्टीज के पास है 46.85% की होल्डिंग अदर पार्टीज के पास है। और देखा जाए तो रिटेल इन्वेस्टर की होल्डिंग बढ़ी है, अदर पार्टीज की कम हुई है, एफआईएस की भी होल्डिंग बढ़ी है। रिटेल इन्वेस्टर जो 48% की होल्डिंग रखते थे सितंबर तक, आज उनकी होल्डिंग बढ़कर 52 पर आ चुकी है। तो देखा जाए तो भाई साहब बड़े बड़े फंड हाउसेज अभी भी इससे दूर ही है। Subex देखो, मैं ये मानता हूं कि हाँ, ये जो आज की खबर आई है ज़रूर है यहाँ पर, वो काम करेगी और 2-3 दिन तेज़ी लाने का, लेकिन उसके बाद क्या होगा, ये वापस ऊपर से नीचे आएगा, ये वापस ऊपर से नीचे आएगा, जैसे पहले भी हमें देखने को मिल चुका है Subex में। तेज़ी अगर आती है ना तो बहुत बड़ी तेज़ी आ जाती है यहाँ पर, लेकिन उसके बाद क्या होता है, पंपिंग होती है, फिर डंपिंग भी उतनी ही देखने को मिल जाती है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 49 रुपये से जो पंप हुआ यहाँ पर बहुत ही कम वक्त में 59 तक चला गया ये, लेकिन बाद में क्या हुआ, वहां से टूट कर ये 51 तक आ गया, 50 रुपये तक दोबारा पहुंच गया। Subex को लेकर मैं कहूंगा कि खरीदारी करी है, अगर आपके पास Subex का शेयर है तो बने रहिए यहाँ पर, एक दो दिन अभी और ये खबर काम करेगी और शेयर में तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेश बाइंग की सलाह मेरी नहीं है Subex में, मैं कहूँगा कि फ्रेश बाइंग यहाँ पर नहीं करना चाहिए। अब काफ़ी लोग कहेंगे कि अच्छा भैया 5G का है, ये है 5G, देखो 5G के नाम से कुछ दिनों के लिए बहुत कुछ चल जाएगा, ठीक है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए नहीं चलने वाला है। Subex को अब वो परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स में, प्रॉफिट्स कमा के दिखाना पड़ेगा, रेवेन्यू कमा कर दिखाना पड़ेगा उसको। डेफिनेटली एक बहुत बड़ी कंपनी के साथ डील हुई है, जियो के साथ डील हुई है, वो भी 5G में इनकी डील हुई, तो ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि Subex खरीदा है तो बने रहो, पहली चीज़ तेज़ी आएगी और उस तेज़ी का फ़ायदा उठा सकते हो। अगर शेयर आपको 45-50 पर ट्रेड करता दिख जाए तो भैया बेच के निकल जाओ वहाँ से, पहली चीज़। वहाँ पे फिर खरीदारी करने की ज़रूरत नहीं है। और 33 रुपये का शेयर देखो आज तो मौका मिलेगा नहीं, कल अगर ऊपर की तरफ खुलता है तो खरीदारी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये शेयर आपको सस्ता मिलता है तो नीचे की तरफ आप जा सकते हो। अगर आप ये कह रहे हो कि अच्छा जियो के साथ पार्टनर हुआ तो, तो याद रखिए कुछ पिछले साल इन्फीबीम को लेकर भी ये खबर आई थी कि इन्फीबीम के साथ भी हुआ है पार्टनर, लेकिन बाद में इन्फीबीम के शेयर में वो कन्वर्जेंस देखने को नहीं मिला। शॉर्ट टर्म की तेजी ज़रूर आई थी कुछ वक्त के लिए। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि Subex कंपनी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है कि आप तब खरीदारी करो जब ये ऑलरेडी 22 से 30 33 तक पहुंच चुका है, ठीक है। तो यही कहूँगा अवॉइड करिए, अच्छी कंपनी है मार्केट में, उस वहाँ पर पैसा लगाइए। और ये न्यूज़ से भागा है और डेफिनेटली अभी एक दो दिन और भागेगा ये, लेकिन बाद में प्रॉफिट बुकिंग भी आएगी, क्योंकि जिन लोगों ने पैसा गवाया है, जब पिछली बार उन्होंने Subex में तेज़ी में पैसा लगाया था, बाद में टूट गया था ये, तो वो बिकवाली के लिए लगे हुए हैं अभी, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Subex के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.